Hello friends, welcome to Tech Earning Support YouTube channel. So guys, फिर से हाजिर हूँ आप सबके लिए न्यू वीडियो के साथ। सो, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Arbitrum Odyssey Week 4 के बारे में। जैसे कि आप सबको पता है इसके वीक्स चल रहे हैं और थ्री वीक्स हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। जब भी इसकी न्यू अपडेट आती है उन सब की मैं आपको यहाँ पे वीडियोस हमेशा शेयर करती हूँ, जैसे कि लास्ट वीक थ्री की करी थी। तो वीक फोर स्टार्ट हो चुका है। जो हमारे न्यू यूज़र हैं अभी तक जिन्होंने Arbitrum Odyssey ज्वाइन नहीं किया है वो भी वीक फोर से स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी जो ऑलरेडी कर रहे हैं तो फटाफट मेरे साथ ही टास्क को कंप्लीट करते जाइएगा। सो यहाँ पे इनके टू वीक्स टू जो है टास्क यहाँ पे आए हैं जो वीक फोर में हमें कंप्लीट करने हैं। थर्टीन ऑफ अक्टूबर से स्टार्टेड है और यहाँ पे आपको fourth of October fourth of November तक यहाँ पे टास्क को कंप्लीट करके रख लेना है, क्योंकि फिफ्थ ऑफ नवंबर तक आपके पास टाइम रहेगा उन टास्क को कंप्लीट करके क्लेम करने का, पर कंप्लीट आपको फोर्थ ऑफ नवंबर तक कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ पे अनाउंसमेंट देख पा रहे हैं। किस तरीके से इन टास्क को करना है, क्या करना है, वो सब की जानकारी इस वीडियो में रहेगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा सो that कि सारे स्टेप्स को फॉलो करके आप मेरे साथ ही टास्क को कंप्लीट कर पाएँ। सेकंड चीज़, आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आपके साथ गुड न्यूज़ शेयर करना चाहेंगे जो कि यहाँ पर आ रही है। बाइनेंस पे लिस्ट होने जा रहा है टी आई ए टोकन, जो कि हम सबको यहाँ पे फ्री में क्लेम करने का मौका मिला और जो भी मेंबर्स हैं जिनके भी वॉलेट्स एलिजिबल थे उन सबको यहाँ पे टी आई ए टोकन जो है वो मिल चुका है और अब यहाँ पे क्लेम प्रोसेस एंड हो चुका है। बट क्योंकि अब इसकी लिस्टिंग के अनाउंसमेंट बिल्कुल कंफर्म हो चुकी है कि अब ये लिस्ट होने वाला है बाइनेंस पे, कल ही लिस्ट हो जाएगा और बाइनेंस के साथ साथ और भी न्यू exchanges पर ये यहाँ पर लिस्ट हो जाएगा और बड़ी बड़ी exchanges पर लिस्ट होने वाला है और प्राइस भी अच्छी खासी हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो ये गुड न्यूज़ है कि कल देख लेट्स सी कि कितना प्रॉफिट हमें इस टी आई ए टोकन से यहाँ पर होता है। बाकी बहुत से मेंबर्स ये यहाँ पर कह रहे हैं कि टी आई ए टोकन हमारे कैपलर वॉलेट में कब आएंगे। सो कैपलर वॉलेट की साइट से भी यहाँ पर आपको ऑफिशियल अनाउंसमेंट मिल जाएगी कि जब इसकी लिस्टिंग होगी तभी आपको टोकन जो है वो आपके कैपलर वॉलेट में दिख जाएंगे, मिल जाएंगे, जिसे आप ट्रेड कर पाएंगे। So don't worry about that, बस वेट कीजिए कल का कि हमें कितना प्रॉफिट यहाँ पे टी आई ए टोकन से होता है। तो चलिए बात कर लेते हैं हमारे आर्बिट्रम के बारे में। इसका वीक फोर ज्वाइन करते हैं। तो सबसे पहले इसका फर्स्ट मिशन रहेगा वन इंच वाला। तो यहाँ पे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली आपको गैलेक्स का लिंक दूंगी मैं डायरेक्ट, जो आपको यहाँ पे ओपन करने पर आपको इस तरीके से यहाँ पर ये पेज पर लेकर आएगा। तो यहाँ पर आने के बाद से पहला टास्क आपका रहेगा डिस्कॉर्ड को ज्वाइन करना और मेंबर रोल लेना, जो आप इजीली ले लेंगे। नेक्स्ट टास्क जो रहेगा वो आर्बिट्रम फ्यूजन स्वैप का रहेगा, जिसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके पास में यहाँ पे डिटेल्स का ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है, जिसमें आपको लिंक मिलेगा, जिसमें आपको स्वैपिंग को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक करते हैं।
लिंक पे क्लिक करते ही वेबसाइट ओपन हो रही है। वेबसाइट ओपन होते ही सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने वॉलेट को कनेक्ट कर लेना है और जो नेटवर्क सेलेक्ट करना है वो आर्बिट्रम का रखना है। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आर्बिट्रम नेटवर्क हमने सेलेक्ट किया हुआ है। देन इसके बाद वॉलेट्स में हम यहाँ पे इसको क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही हमारे पास मेटामास्क में ट्रांजेक्शन आएगी, आप उसे कनेक्ट कर लीजिएगा। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर जैसे कि इन्होंने बोला हुआ है कि आपको यहाँ पे स्वैप करना है इथेरियम टू यूएसडीटी। तो आपके पास जो इथेरियम है उसमें थोड़ा बहुत आप यहाँ पे क्या कर लीजिए, स्वैपिंग कर लीजिए यूएसडीटी को। अब इन्होंने मिनिमम और मैक्सिमम नहीं दिया है, तो मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ डॉलर का स्वैप कंप्लीट किया है। जो मेरे पास इथेरियम था उससे मैंने यूएसडीटी बाय कर लिया। और जैसे कि मान के चलिए मेरे पास अभी इतना है तो मैं इतने में से इतना करूँगी और यूएसडीटी नीचे सेलेक्ट करूँगी तो वो आपके पास आ जाएगा। बट मुझे नहीं करना क्योंकि मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। तो बस आप ये स्वैपिंग कंप्लीट कर लीजिएगा। और एक बात याद रखिएगा, जब आप स्वैपिंग कंप्लीट करें तब आप इसको जब एंटर करेंगे, जैसे मान के चलिए मैं यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट डबल ज़ीरो वन रखती हूँ और इस तरीके से आपके पास आएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ये आपके पास क्लासिक मार्केट पे टिक होगा ना, तो आपको इसको फ्यूज़न ऑटो पे क्लिक कर लेना है। वैसे तो ये फ्यूज़न पे ही होगा, बट क्योंकि मैं ऑलरेडी स्वैप कर चुकी हूँ और सेकंड चीज़ अब मेरे पास जो फंड है वो कम भी हो गया है, लो हो गया है, इनसफिशिएंट हो गया है, तो वो क्लासिक पे लेके जा रहा है, बट वो फ्यूज़न पे ही ऑटो होता है। बट फिर भी एक बार चेक कर लीजिएगा सो दैट ये टास्क आपका जल्दी से यहाँ पर वेरीफाइड हो सके। तो बस एक स्वैप कर लीजिएगा इथेरियम टू यूएसडीटी, तो ये टास्क आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब नेक्स्ट की बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट जो गैलेक्स टास्क है वो आपको प्रीमिया की साइड से कंप्लीट करना है। तो इसका भी गैलेक्स पेज आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, जो सिंपली आपको नेक्स्ट पेज पर लेकर आएगा। यहाँ पर आने के बाद में आपको कंप्लीट करना है आर्बिट्रम रिक्रूट कोर्स को प्रीमिया अकेडमी में, जो मेरे टिक हो चुका है क्योंकि मैं कोर्स को कंप्लीट कर चुकी हूँ और सभी आंसर्स आपको पोस्ट में मिल जाएंगे सभी लिंक्स के साथ में। तो आपको सिंपली क्या करना होगा, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यहाँ पे डिटेल्स के ऑप्शन पे आएंगे, तब एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। एक इस तरीके से आपके पास अकेडमी ओपन होके आएगी। यहाँ पर आके आप अपने वॉलेट को कनेक्ट कर लीजिएगा। वॉलेट को कनेक्ट करने के बाद आपके पास इस तरीके से इंटरफेस आएगा। साथ ही यहाँ पे कुछ आपको Queries भी देंगे जिसमें इंट्रोडक्शन वगैरह दे रखा है, पर आपको यहाँ पे बिगिन द कोर्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऐसे करते ही आपके पास में वन टू फाइव क्वेश्चंस आएंगे जिसमें कि स्क्रॉल डाउन करते जाइएगा, रहते जाइएगा, तो ये क्वेश्चन फर्स्ट आ गया। अब इसके अंदर सबसे अच्छी बात यह है कि टिकी आपका राइट आंसर होने वाला है। जैसे कि मैं अगर मैं रॉन्ग आंसर पे क्लिक करूंगी ना तो ये राइट लेगा ही नहीं, मैं रॉन्ग आंसर पे क्लिक करूंगी ये नहीं लेगा, बट जैसे ये राइट आंसर होगा हमारा तो ये यहाँ पे ग्रीन हो जाएगा और हम नेक्स्ट लेसन पे जा सकते हैं। अगेन स्क्रॉल डाउन करो, स्क्रॉल डाउन करो एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में आ जाएगा। अब इसका भी आंसर आप इसी तरीके से यहाँ पर दे सकते हैं।
जैसे थर्ड आंसर, थर्ड क्वेश्चन के लिए भी आपको इस तरीके से ही करना है और हमने ये आंसर यहाँ पे सबमिट कर दिया। अब ये फोर्थ क्वेश्चन आ गया है और फोर्थ क्वेश्चन का आंसर भी आप इसी तरीके से दे के इस पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। पर जैसे ही हम यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन पे आते हैं गाइस, तो यहाँ पे वो जो टिक वाला मेथड है ना वो काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको राइट आंसर ही देना होगा और राइट आंसर देने के बाद में आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन होगा, ये सबमिट पे क्लिक करना होगा। और जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास ऑलरेडी लिखा हुआ है you have already pass this exam, क्योंकि मैं कर चुकी हूँ। और अगर आप इनमें से आंसर देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, पोस्ट पे दे दूंगी, देखकर ही इस पर टिक कीजिएगा, क्योंकि अगर इनमें से एक भी आंसर आपका गलत रहा तो ऑलमोस्ट आपका एक घंटे के लिए आपको वेट करना होगा और उसके बाद आके राइट आंसर दे के आपको सबमिट करके इस एग्जाम को पास करना होगा। सो आंसर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पर फिर भी मैं बता देती हूँ। जैसे कि आपका जो ये फर्स्ट है तो फर्स्ट का आंसर आपका सी रहेगा, सेकंड का आंसर जो रहेगा वो आपका यहाँ पे सी ही रहने वाला है, थर्ड का जो आंसर है नेक्स्ट का भी यहाँ पर सी ही रहने वाला है। बाकी आप क्वेश्चन पढ़ के फिर आंसर्स देख के यहाँ पर दीजिएगा। और फोर्थ में यहाँ पर मैंने इसका भी आंसर दिया है और उसको सबमिट किया था, तो ये टिक हो गया और ये यहाँ पर वेरीफाई भी हो गया, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। अब बात आ जाती है ट्रेड की, कि आपको यहाँ पे क्या लेनी है, एक ट्रेड लेनी है A R B and U S D C के ऑप्शंस पे ऑन प्रीमिया ब्लू पे। तो सिंपली आपको डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, आपको उसे ओपन करना है। सो गाइस लिंक आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे, ये लिंक आपको इस पे इस पे लेकर आएगा। यहाँ पर आके अपने वॉलेट को कनेक्ट कर लीजिएगा ऑन आर्बिट्रम नेटवर्क। आने के बाद में अब आप यहाँ पर इन्होंने हमें बोला हुआ है कि हमें जो ट्रेड लेनी है ना वो हमें A R B and U S D C के पेयर में लेनी है। तो अगर आपके पास आर्बिट्रम का इथेरियम है तो उससे आप ए आर बी बाय कर सकते हैं एंड U S D C जो है वो बाय कर सकते हैं, जिसके लिए आपको यहाँ पे ट्रेड लेनी होगी। तो ये आपको स्वैप एंड ब्रीज का ऑप्शन दिखता है, इसके थ्रू आप स्वैपिंग कर सकते हैं, A R B and U S D C जो है वो ले सकते हैं। सिंपली जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया तो ये इस तरीके से ऑप्शन आएगा। नेटवर्क दोनों जगह आर्बिट्रम ही रखिएगा। जे आपके पास इथेरियम है तो यहाँ पे इथेरियम सेलेक्ट कीजिएगा, जैसे मेरे पास है तो मैं यहाँ पे zero point triple zero six मान के चलिए इसका एक ए आर बी ले लेती हूँ। तो ये ए आर बी हम यहाँ पर ले लेंगे। तो उसके बाद में आपके पास ट्रांजिशन आएगी, ट्रांजिशन को आप कंप्लीट कर लीजिएगा। तो गाइज मेरे पास यहाँ पे यू एस डी सी है तो मैं उससे ए आर बी ले लेती हूँ। तो सिंपली मैंने यहाँ पर क्लिक किया, कंफर्म स्वैप, So USDT to ARB मेरे पास यहाँ पर आ चुका है, ट्रांजिशन कंप्लीट हो गई। अब जैसे कि इन्होंने यहाँ पर बोला हुआ था कि हमें यहाँ पे ऑप्शन ट्रेड लेनी है ARB to USDC, तो सिंपली आपको आ जाना है अगेन यहाँ पर। एंड यहाँ आने के बाद में आपको ऑप्शन चेन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके यहाँ पास यहाँ पे बहुत सारे पेयर्स आएंगे जिसमें हमें ARB to USDC इसे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, कॉल लेनी है। तो आपको पता है कि जो कॉल है उसका मीन्स होता है जब मार्केट जो है वो अप कंडीशन में है कि मार्केट ऊपर ही जाना है, एंड पुट मीन्स मार्केट की सिचुएशन थोड़ी डाउन है और मार्केट नीचे की साइड आएगा। सो, इस कंडीशन में हम अभी सो बस गाइस इसी सी चीज़ है और अपना एड्रेस को कनेक्ट कर लीजिएगा। अब क्योंकि मार्केट की सिचुएशन थोड़ी अच्छी है तो हम यहाँ पे इसको कॉल पे रख रहे हैं। एंड सिंपली हम यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पर जो ये मिलेगा ऑर्डर, आपको इसके इसको सिलेक्ट कर लेना है। इस पर सिलेक्ट आपने किया, सो बस जो ये आपको बाय वाला ऑप्शन दिख रहा है आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके पास में ऊपर साइड यहाँ पे एक ऑप्शन ओपन होगा, यहाँ पे इस तरीके से, जहाँ पे आप ऑर्डर अब लगाएंगे। तो मार्केट ऑर्डर पे आप ऑर्डर लगाएंगे, मतलब कि जो ये मार्केट अभी चल रहा है, जो इस प्राइस पे चल रहा है उसी प्राइस पे आप यहाँ पर उसको बाय कर रहे हैं। और यहाँ पे लिमिट ऑर्डर पे क्या होगा कि आप अपना प्राइस खुद सेट करेंगे। तो अभी मैं मार्केट पे लगा देती हूँ जिससे जल्द फटाफट टास्क कंप्लीट हो जाए। और हमारे पास जो ARB है मैंने इसमें से वन लगा दिया है। कंफर्म करती हूँ लॉन्ग पोजीशन आपके पास इस तरीके से आएगा, आपको सिंपली इसे अप्रूव करना है, देन सिंपली आपको इसे कंफर्म कर देना है। तो एक अप्रूव की ट्रांजिशन हो गई, सेकंड ट्रांजिशन ये एंड ट्रांजिशन कंफर्म। एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आके सिंपली मैंने इसे रिफ्रेश किया तो ये दोनों टास्क मेरे कंप्लीट हो चुके हैं और इसको इजीली आप अभी के अभी यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। सो बस गाइज ये दो इजीली कंप्लीट हो रहा है अभी के अभी, बट इसमें आपको 24 आवर्स का वेट करना होगा, उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। तो बस इसी तरीके से आप टास्क को कंप्लीट कर लीजिएगा। आई जस्ट होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में न्यू airdrop न्यू अपडेट्स के साथ। Thank you so much.